नमस्कार दैनिक सुरा टीवी देख रहे देश्विदेश के सभी दर्शकों का स्वागता और मैहूत तान्या राहुल गांधी के चीनी राज़तूद से मिलने जाने और पहले उसे चुपाने वबाद में कॉंग्रेस त्वारा मुलाकात की बात कबूलने पर हर्याना के कैबिनेट मंत्री अनिल विज ने कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर किये विज का कहना है कि कॉंग्रेस त्वारा इस मु निशानी आती है। और हर्याना की कंगरेश सरकार कुछ भी नहीं बोली। तब कौन सी नूरा कुष्टी थी। तब सुर्जे वाला कहां थी। दस साल तक जो रास्टपती रेफरेंस हुआ उसके अपर कोई कारवई नहीं हुई। तब कौन सी नूरा कुष्टी हो रही थी। जालंदर के कपड़ा कारोबारियों ने केंदर की भाजपा सरकार के खिलाब नारे बाजी करते हुए। जी एस्टी के खिलाब धरना परदर्शन किया वैपारियों का कहना है कि जब से जी एस्टी लगी है उनका कारोबार चौपट हो गया है। यह जड़ा साधी सरकार ने जून विछ कपड़े जोते जी एस्टी लगाया है आज जैसी वोदे वरोच के तरना पर दर्शन कर रहे हैं पंद्रावी दिन तो लगा तार उसी गौवर्मेंट दे वरोच असी ने सूरत, एमदावाद, बांबे, दिल्ली, राजेस्तान, सारिया सरकारान, स्टेटां, मार्किटां लगी हुई यहां है जड़े जिएस्ती चे साधी गौवर्मेंट ने के नारा दिता है या साधे पांसो तरताली एमपी और दोसर तरताली राजेसवाद एमपी, 786 बंदिया ने नारा दिता है कि वन गौवर्मेंट, वन सरकार, वन टेक्स जदके इदा बिल्कुली चूड़ता पलंदा है का साथे टेक्स जड़ा आया GST साथ तरीके दा लगा है एक है 0% टेक्स एक है 0.4 परची पहे टेक्स quarter परसेंट टेक्स है जड़ा के खाली कच्चे ही रेत लगाया गया है 3% दा टेक्स लगाया गया है जूलिरी ते 5% टेक्स लगाया गया है कपड़े ते उस तो पहाँ तारा है 12% 14% ते 25% मतवल किया कि 273 ते GST टेक्स लगा होया है एक दमी पठानी राज पठानी हुकम लागू कर देता गया के कपड़े दा काम भी साथा जगा भी साथी, वरकर भी साथा, पैसा भी साथा लेकान गौर्मन्ट दा रूला कैसी टेक्स देए, कला कला आदमी टेक्स देए तड़ा एक गली जी भी पेटा है टेक्स दिया नीतियानू सरल किता जावे GST वरगी पचीद की साथे लोगा कुल वपार असी लोग नहीं कार साथे साथे सथ तो सतर परसेट कपड़े दे वपारी जड़े दस पड़े भी नहीं है गे और जड़े साथे कारी करने जड़े साथे जौबर का लेने जादा तरे हो जैने जिन्हानों अपड़े साइन तक नहीं करने यां दे अजी यह चाने हैं कि नीती नू सरल कीता जावे साथे सिंगल हैट पिछो इउपर टेक्स लगया जावे जिद्धा पहले साथे 12% कुसी एक्साइस जूटी लगांदे सी उसी तरह यह टेक्स पूरा नहीं है तुसी नू 2-4-5% होर बदा सकते हो पर लगाओ सिंगल हैट दे उपर जिद्धा जिएस्टी सरकार ने लाया है ओदों दे ही साथी सूरत दी मंडी जड़ी है जिएस्टी दे विरोद दे अंदर बांद रख्या है उना ने शाधी जिलंदर दे भी आजे बफारी परावाने जेडा कपड़ बफारी परावाने रोज परदशन कीता है जी सूरत दे लाता जावें क्योंकि रस्ते दे अंदर जड़ा प्रवादान है किताबा लिखन दा या मीने बाद आपनी जड़ी है और सारा किताबा जड़ीया अपने दफ्तरा नुद दखाओ एजड़ा नहीं होना चाहिए दा अमना थ्यात्रियों पर हुए आतंकी हमले को लेकर देश भर में रोश पाया जा रहा है जिसके चलते पाकिस्तान वर जमू कश्मीर सरकार का विरोध होना शुरू हो चुका है इसी क्राम में शिवसेना बाल ठाकरे की और से बटाला में पाकिस्तान और महबूबा मुफ्ती का पुतला जला कर रोश व्यक्त किया गया जमू सरकार नो बार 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 जात करा गया कि उत्थे कधी भी आत्रादी हम लाव सकता हम्राज जमू किस्तान पांकिता जाए जमू संदर्मीं करें एपर जमू बार जात्राद गेया फाले केश्टान सब्सक्राइब ही आरमे जगर्जवीभी आरमीर जख्मी हो भाता हुली Petal सब्सक्राइब करना यह बड़ी दुखता ही कटना है सदी सरकार जड़ी एना ऐस पासे कोई भी ख्याल नहीं दे रही ए बहुत महारा काम हुआगा अग्ड़े होजा कम नहीं होना चाहिए सरकार नो इस बारे जुरू सुचना चाहिए लिए जात्री जड़े महारा महारा पठ्याला के काली देवी मंदर के बाहर अखिल भारतिये हिंदू सुरक्षा सिमिती द्वारा जमू कश्मीर में शिव भक्तों पर हुए आतंकी हमले की निंदा की गई परदर्शन करते हिंदू सुरक्षा सिमिती के कारे करताओं ने हाथ में तलवारे लेकर पाकिस्तान के खिलाफ जम कर नारे बाजी की और कहा कि जमू कश्मीर की बस और कश्मीरियों को पंजाब नहीं आने दिया जाएगा करके गोली अट सथी मामा पेहना नुमा ले अज अंज असी इस तरने दाहीm केंदर सरकार नौं छल्दी कि पंजाब नेंदर क्शमीरी जमु कश्मीर के अनंत नाग में पकड़े गया तंकी संदीब शर्मा उर्फ आदल का मुझफर नगर कनेक्शन सामने आया है जानकारी के मताबिक संदीब कुमार मुझफर नगर के थाना नई मंडी के गाउं मुस्तफाबाद पचेंडा के रहने वाला है और मुझूदा समय में उसका परिवार मुझफर नगर की न्यू अंकित विहार कॉलोनी में रह रहा है सूत्रों के मुताबिक जिलाप्रशासन वा पुलिस ने कई घंटों की मुशक्कत के बाद संदीब के घर का पता लगाया और संदीब की भावी को हिरासत में लेकर पूछताच के लिए किसी अग्याद स्थान पर चली गई है संदीब किसका लड़का था आत्माराम का परवीन का क्या लगता था बाई यही मकान दा हुआ इस तरह के परवर्दी का बच्चा था किस तरह के सपने थे कोजे क्यों संदीब संदीब तो चोटा तो सुरुती हो खिंड़ा वा कोई गलत सलत रिखते हैं यहां का तो मुझे पता नीपर मैं फोना था बाई दो अजार वह उधरी जा जिया था पाई पश्मीर में रहे था पूई और लोग आते थे वहां से उसके ता उन्हें बताया था मुझे और पैस संदीब कुछ गलत साम भी करता था उस समा अपने जगाए आजी यहां तो दो ही भाई है यह बड़ा चोटा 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 एक संदीब शल्मा नाम का रग्तिक चल्मु रस्मीर में आरोपी मनाया गया है संदीब शर्मा यह रमेश महाल का लड़का है युस्तफाबाद नई मंडी पचेला रोट का रहने वाला है यह अभी तक इसपस्ट हुआ है उसके भाई का नाम प्रवीन रुक्मा शर्मा है प्रवीन वह आरिद्वार में प्रैक्सी चलाता है करीब धाई तीन वर्षों से वेल्डिंग का काम करने के नाम पर यहां से वो चला गया था किसी ठेकेदार के साथ और अभी यह ग्यात हुआ है कि कुछ दिन पहले पांच मिना पहले उसका फोन उसके भाई के पास आया था तो उसमें बताय था फिलाल इस बुलिटन में इतना ही अगले बुलिटन में फिर्म मिलते हैं तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमसकार कर दो